क्या यूएई में बैन है वीपीएन? क्या यूएई में कर सकते हैं आप वीपीएन का इस्तेमाल? क्या वीपीएन का इस्तेमाल करने पर लोगों को होती है जेल? इतना कंफ्यूजन है, चलिए इसको क्लियर कर देते हैं आज आपको इस वीडियो में। तो नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल UAE khabar पर। बता दें कि यूएई में आप वीपीएन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप इसका दुरुपयोग नहीं कर सकते हैं। दरअसल संयुक्त अरब अमीरात में निवासियों को वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क यानी कि वीपीएन का उपयोग करने की अनुमति है, लेकिन इसका दुरुपयोग एक समस्या है। ये कहना है देश के साइबर सुरक्षा प्रमुख का। बता दें, यूएई सरकार में साइबर सुरक्षा के प्रमुख मोहम्मद अल कुवैती ने जीपीआरसी शिखर सम्मेलन के मौके पर खलीज टाइम को बताया कि हमें वीपीएन का उपयोग करने वाले लोगों से कोई समस्या नहीं है, लेकिन बुरी चीज़ों के लिए उसका उपयोग करना एक समस्या है। एटलस वीपीएन द्वारा ग्लोबल वीपीएन अडॉप्शन इंडेक्स के नए अपडेट के अनुसार यूएई ने पिछले चार वर्षों में 2023 में सबसे अधिक वीपीएन एप्लीकेशन डाउनलोड दर्ज किए गए हैं, जो 2020 में महामारी वर्ष के दौरान 6.09 मिलियन डाउनलोड को पार कर गया। अफवाहों और साइबर अपराधों से निपटने के संबंध में 2021 के यूएई टिकरी कानून संख्या 34 के तहत अवैध तरीकों से अगर आप वीपीएन का उपयोग करते हैं, उसके थ्रू आप अपराध करते हैं या फिर वेबसाइटों, कॉलिंग एप्लीकेशन, गेमिंग एप्लीकेशन तक रीच जो है वो प्राप्त करने के लिए आईपी एड्रेस को आप छिपाते हैं, तो ये एक गंभीर अपराध माना जाता है जिसे यूएई सरकार रोकती है। देखिए, यूएई के निवासी जो कानून का उल्लंघन करते हैं और वीपीएन का दुरुपयोग करते हैं, उन्हें पाँच लाख दिरहम से दो मिलियन दिरहम के बीच कारावास और जुर्माना का सामना करना पड़ सकता है। नॉर्थ सिक्योरिटी ने कहा है कि यूएई और अन्य खाड़ी निवासियों के बीच WhatsApp, Skype, FaceTime, Discord, IMO और डेटिंग ऐप्स जैसे लोकप्रिय ऐप के माध्यम से ऑडियो वीडियो कॉल करने के लिए वीपीएन का उपयोग आम बात है। यूएई के निवासियों ने पिछले साल 6.1 मिलियन वीपीएन ऐप डाउनलोड किए हैं, जो पिछले वर्ष की तुलना में 1.83 मिलियन अधिक है। वहीं आपको बता दें कि अभी साइबर सुरक्षा को लेकर अल कुवैती ने काफ़ी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि साइबर सुरक्षा क्षेत्र में जोखिम बढ़ रहा है और एआई ने उस जटिलताओं को और भी अधिक बढ़ा दिया है। उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुत सारे रैंसमवेयर थे जो अपने फिशिंग ईमेल तैयार करने या घुसपैठ करने के लिए अपने कोड बनाने और उसे वेरीफाई करने के लिए एआई का उपयोग करते थे। फिशिंग ईमेल यहाँ पे कहने का मतलब है अपराध के लिए यूज़ किए जाने वाले जो ईमेल होते हैं उन्हें, यानी झूठा ईमेल। उन्होंने इस बात पर भी प्रकाश डाला है कि साइबर हमलों से बचाव में एआई की भूमिका बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि दो हज़ार का शताब्दी लक्ष्य यूएई का एआई राष्ट्र बनना है। जोखिम हर किसी द्वारा उठाया जाता है, यहाँ तक कि साइबर सुरक्षा क्षेत्र में भी। हम ये सुनिश्चित करते हैं कि जोखिम हमारी अर्थव्यवस्था के स्तंभों को प्रभावित ना करे। हम कई खतरों का पता लगाने और उनका सक्रिय रूप से जवाब देने के लिए एआई का उपयोग करते हैं। हम बुनियादी ढांचे की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपने भागीदारों को धन्यवाद देते हैं। उन्होंने कहा कि यह फ्लेक्सिबल और उपयुक्त पॉलिसीज बनाने के लिए जाना जाता है, जो व्यवसायों को इस मोबिलिटी दुनिया में, इस गतिशील दुनिया में समृद्ध और सफल होने की अनुमति देता है। वहीं आपको बता दें कि इस पूरे वाकये के दौरान ये चीज़ का खुलासा हुआ कि भाई आप वीपीएन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसका दुरुपयोग ना करें, उसका मिसयूज़ ना करें, क्योंकि अगर आप मिसयूज़ करते हुए पकड़े जाते हैं तब आप पर कारावास होगा या फिर आप पर कार्रवाई की जाएगी, आप पर जुर्माना लगाया जाएगा। अन्यथा आप उसका सटीक तरीके से यूज़ करते हैं तो फिर कोई भी समस्या नहीं होगी। फिर से भारतीय प्रवासी की लगी है यूएई में लॉटरी, जीत लिए हैं पूरे के पूरे 33 करोड़ रुपए। आप भी ले सकते हैं भाग। क्या है पूरा खबर, चलिए बताते हैं। बता दें कि अबू धाबी के बिग टिकट ड्रॉ में भारतीय प्रवासी ने 33 करोड़ रुपए जीते हैं। संयुक्त अरब अमीरात स्थित एक भारतीय प्रवासी ने नए बिग टिकट अबू धाबी साप्ताहिक ड्रॉ में 15 मिलियन दिरहम जीता, जो कि भारतीय मुद्रा में लगभग 33 करोड़ रुपए होते हैं। विजेता का नाम राजीव अरिकट है। उन्होंने रेफरल ड्रॉ संख्या 260 के लिए टिकट संख्या 037130 खरीदने के बाद पुरस्कार जीता है। बता दें, वास्तुशिल्प ड्राफ्टमैन के रूप में काम करने वाले राजीव अपनी पत्नी और 5 और 8 साल के दो बच्चों के साथ अल ऐन में रहते हैं। वो पिछले 3 साल से बिग टिकट खरीद रहे हैं और उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। राजीव ने अपना टिकट ऑनलाइन खरीदा था, जो कि विनिंग टिकट रहा, और उन्होंने इसे करीब 20 करीबी दोस्तों और परिवारों के साथ साझा किया है। उन्होंने अपनी जीत को लेकर कहा है कि मैं अभी भी इस पर विश्वास नहीं कर सकता। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं भव्य पुरस्कार जीतूंगा। ये वास्तव में एक सपना जैसा है। बता दें कि फरवरी के पूरे महीने में जो कोई भी ड्रीम कार टिकट खरीदेगा उसे 3 मार्च को मासेराती ग्रेकेल जीतने का अवसर मिलेगा। बता दें कि टिकट बिग टिकट वेबसाइट पर या अबू धाबी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और अल ऐन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के आउटलेट पर जाकर ऑनलाइन खरीदे जा सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि फिलहाल तो यूएई में एमिरेट्स ड्रॉ और महजूज ड्रॉ जो हैं वो रुके हुए हैं, उनकी टिकट सेल नहीं हो पा रहे। लेकिन इससे पहले दुबई में एमिरेट्स ड्रॉ में एक भाग्यशाली विजेता रहे थे, जिन्होंने महज पंद्रह रुपये महज पंद्रह दिरहम की टिकट खरीदी थी, जिसके साथ उन्होंने 15 मिलियन दिरहम जो है वो जीत लिया था।
बता दें कि 15 मिलियन का भारी जैकपॉट जो है वो हासिल करने के बाद एक प्रतिभागी वर्ष के सबसे भाग्यशाली एमिरेट्स ड्रॉ विजेताओं में से एक बन गया था। बता दें कि तीन विनर बने थे। ईजी सिक्स गेम का तीसरा भव्य पुरस्कार विजेता जो रहा वो 15 मिलियन दिरहम का पुरस्कार था ये प्राइज राशि। और प्रतिभागी ने 15 दिरहम की टिकट खरीदी थी। फिर उनचालीस के पुल में से छः नंबर का उन्होंने सिलेक्शन किया था, जिसमें से उस व्यक्ति का छः नंबर चौदह अट्ठाईस पंद्रह चार सैंतीस बत्तीस विनिंग नंबर से मैच कर गया। पंद्रह मिलियन दिरहम का पुरस्कार जीतने वाला पहला इजी सिक्स विजेता एक भारतीय ड्राइवर रहा था, जो फिलहाल 3200 दिरहम का वेतन यूएई में कमा रहा था। दूसरा फिलिपिनो प्रवासी रहा, जो कि कॉफ़ी शॉप मैनेजर है। हालांकि एमिरेट्स ड्रॉ द्वारा जल्द ही तीसरे विजेता की पहचान बताई जाएगी, ऐसा कहा गया था वेरिफिकेशन के बाद, लेकिन बाद में कोई ऐसा कोई डिटेल सामने नहीं आया। वहीं एमिरेट्स ड्रॉ में मैनेजिंग पार्टनर मोहम्मद बहरूजियान अलाहाबादी ने अपनी जीत को लेकर कहा कि आज एक खुशी का जश्न है जो लोगों के जीवन पर पॉजिटिव इफेक्ट डालने की हमारी निरंतर प्रतिबद्धता का प्रमाण है। पूरी एमिरेट्स ड्रॉ टीम एक्साइटेड है। इस साल का इफेक्टिव समापन हो रहा है क्योंकि ये पिछले साल यानी 2023 के अंतिम महीने में ये विनर्स बने थे। वहीं आपको बता दें कि अभी फ़िलहाल यूएई में ड्रॉ बिकने पर जो है ड्रॉ की टिकटें नहीं मिल रही हैं महजूज़ की और एमिरेट्स ड्रॉ की, क्योंकि उन्हें एक लाइसेंस लेना पड़ेगा। बाकायदा एक नियामक बनाया गया है, एक प्रणाली बनाई गई है जिसके थ्रू उन लोगों को लाइसेंस दी जाएगी और यही पूरी प्रक्रिया जो है वो अभी जारी है, जिसकी कड़ी में वो दोनों कंपनी जो है वो इंतज़ार कर रही हैं। एक बार जब उन्हें उनके एप्लीकेशन का अप्रूवल मिल जाएगा उसके बाद से वो लोग भी अपनी टिकट बुकिंग करना शुरू कर देंगे। फिलहाल एमिरेट्स और महजूज़ अपने टिकट नहीं बेच रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि जब उन दोनों की तरफ से हरी झंडी दिख जाएगी तब हम आपको इसके बारे में जानकारी दे देंगे। अब इस लिस्ट में शामिल हुआ है यूएई। कौन सी है लिस्ट, क्या है पूरा चक्कर, चलिए बताते हैं। देखिए, दुनिया की सबसे शक्तिशाली देशों में अमेरिका हमेशा से पहले स्थान पे आता है और इस बार भी जो लिस्ट निकला है उसमें ताकतवर देशों का जो टॉप पोजीशन है उस पर अमेरिका ही वापस से आया है और अमेरिका ही बना हुआ है। लेकिन इस लिस्ट में कुछ ऐसे देशों के भी नाम देखने को मिले हैं जो पहले नहीं थे। बता दें कि इस लिस्ट में अब यूएई का नाम भी शामिल हो गया है। दरअसल शक्तिशाली देशों में वो देश शामिल होते हैं जो वैश्विक आर्थिक पर्यटन और आकार देते हैं। उनकी नीतियों और सैन्य बजट को धार्मिक रूप से ट्रैक किया जाता है। जब वो देश कोई संकल्प लेते हैं तो इस दौरान विश्व उनकी बात पर भरोसा कर सकता है।
साथ ही ये देश वैश्विक मंच पर अपना प्रभाव भी छोड़ते हैं। तो चलिए आपको आखिर बताते हैं कि इस लिस्ट में भारत और यूएई को कौन सा पोजीशन मिला है। बता दें कि अमेरिका विश्व का सबसे ताकतवर देश माना जाता है और इस लिस्ट में वो पहले स्थान पर आता है। वहीं इस लिस्ट में चीन जो है वो दूसरे स्थान पे है, जबकि इसी लिस्ट में तीसरे नंबर पर आपको रूस देखने को मिलेगा, जबकि चौथे नंबर पर जर्मनी है। वहीं छठे नंबर पर यूनाइटेड किंगडम है, सातवें पर दक्षिण कोरिया और सातवें पर ही फ्रांस भी है। आठवें पर जापान आपको देखने को मिल जाता है, जबकि नौवां नंबर पे आपको सऊदी अरबिया जो है वो देखने को मिलता है। और नंबर दस पर और कोई नहीं बल्कि यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात का अब जो नाम है वो जुड़ गया है। इस तरह ये देश विश्व के सबसे शक्तिशाली देश यानी कि टॉप जो शक्तिशाली, टॉप टेन जो शक्तिशाली देश है उसमें से एक बन गया है। वही बता दें विश्व के सबसे शक्तिशाली देशों में लिस्ट में भारत का जो नंबर रहा वो बारहवां नंबर है और भारत बारहवें नंबर पर आता है। वहीं भारत से पहले यानी कि ग्यारहवें पोजीशन पर ईरान है, तो वहीं भारत के ठीक बाद इस लिस्ट में कनाडा का नाम जुड़ा है। वहीं एक लीडर के तौर पर सबसे शक्तिशाली देश की बात की जाए तो वो रसिया है। लीडर के तौर पर आगे रहने वाले देशों में अमेरिका का दूसरा पोजीशन आता है। वहीं इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर चाइना का नाम आता है। वहीं भारत की बात करें तो इस लिस्ट में भारत का तेरहवां स्थान है। बता दें कि यूएई की अर्थव्यवस्था में तेजी से बढ़ोतरी हुई है, क्योंकि यूएई एक टूरिज्म का केंद्र है जहां पर हज़ारों की संख्या में टूरिस्ट पूरे साल आते रहते हैं और एक यही वजह है कि यूएई जो है वो अब और भी अधिक आगे बढ़ता जा रहा है और यूएई के देखा देखी सऊदी अरब भी जो है वो अब अपना अर्थव्यवस्था टूरिज़्म पर शिफ्ट करना चाहता है तेल से हटाकर। आपको बता दें कि इसी वजह से दुबई में जो बुर्ज खलीफा है उसी का देखा देखी सऊदी अरब भी अपने देश में ज़्यादा टावर बना रहा है जो कि बुर्ज खलीफा से भी लंबा होगा और उसे आकर्षण का केंद्र बनाने की कोशिश सऊदी अरब कर रहा है ताकि टूरिज़्म जो है, टूरिस्ट है, उसकी ओर भी आकर्षित हो, जिस तरीके से यूएई के दुबई की ओर आकर्षित है। बता दें हर साल वहाँ पर हज़ारों लाखों की संख्या में टूरिस्ट पहुँचते हैं और भारतीय प्रवासी विशेषकर वहाँ पहुँचते हैं काम करने के उद्देश्य से और कभी-कभी घूमने के उद्देश्य से भी। ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE khabar पर।